नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel this Singh broadcast. दोस्तों, आपको तो पता ही होगा कि बैंक कर्मचारियों का वेतन वृद्धि का जो मसला है, eleventh bipartite Settlement का काम अभी प्रगति पर है और इसी ये eleventh bipartite Settlement एकमात्र ऐसा सेटलमेंट आया है जिसमें कोई ना कोई हर किसी स्टेप पे ऊपर कोई ना कोई नया पंगा खड़ा हो रहा है। आईबीए और ट्रेड यूनियन के बीच में आज तक पिछले पचास सालों में दस Bipartite Settlement साइन हो चुके हैं। दोस्तों, हमारे चैनल के ऊपर आपको इस के रिगार्डिंग समय समय पे वीडियो के द्वारा जानकारी मिलती रही होगी। मैंने पहले भी इस चैनल पे ऊपर Bipartite Settlement की बहुत सारी न्यूज़ डाली हुई हैं, उनकी वीडियोस आप मेरे चैनल के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए लिंक के ऊपर जाके देख सकते हो। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले काइंडली Subscribe my channel ताकि मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें और बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा। तो दोस्तों, चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आपने जैसे काफ़ी सोशल मीडिया के चैनल्स के ऊपर आपने सुना होगा कि Bipartite Settlement के अगेंस्ट पिटीशन दायर की गई है High Court के में। तो दोस्तों, ये पिटीशन BEFI के द्वारा फाइल की गई है। मैंने पहले वीडियो में बात कर चुका हूँ इसके बारे में कि जो M O U I B A और ट्रेड यूनियन के बीच में साइन हुआ था उसमें BEFI ने ना साइन किए थे और उसके बाद जो भी मीटिंग्स हुई थी उसमें आईबीए ने BEFI को बुलावा नहीं दिया था मीटिंग में आके नेगोशिएशन करने के लिए। Officer group and workman group की अलग अलग मीटिंग होगी और उन्होंने अलग अलग नोटिफिकेशन जारी करके ट्रेड यूनियन को मीटिंग में आने के लिए इनवाइट किया। इसके बाद ये जो एमओयू साइन हुआ था बाईस जुलाई दो हज़ार बीस में, इसमें BEFI ने साइन नहीं किए और इसके अलावा तीन union I N B E F, N O B W and A I B O A, ये तीन यूनियन ने भी कहा है कि हमारे से ज़बरदस्ती साइन करवाया गया है ये एमओयू। ऐसी हमें अपने सूत्रों से जानकारी मिली है जो हम आपके तक पहुंचा रहे हैं। तो दोस्तों, ये जो आप स्क्रीन के ऊपर देख रहे हैं ये पिटीशन की कॉपी हम लेके आए हैं। ये petition high court Madras high court में मदुरई बेंच के ऊपर फाइल की गई है सत्ताईस अगस्त दो हज़ार बीस को और ये पिटीशन मिस्टर एम पौनराज के द्वारा फाइल की गई है। ये जो मिस्टर एम पौनराज हैं ये Ashok Nagar first street Kodal Nagar post Madurai district के रहने वाले हैं। इन्होंने ये जो पिटीशन है ये पांच पार्टियों के अगेंस्ट फाइल की है। इसमें secretary the department of financial services, general manager Canara Bank human resources wing and chairman Indian banks association.
फोर्थ नंबर पे है General Secretary All India Bank Officer Confederation, General Secretary Canara Bank Officer Association के अगेंस्ट ये फाइल करी गई है। आठ पेज की पिटीशन ये फाइल की गई है सत्ताईस अगस्त दो हज़ार बीस को मदुरई बेंच में, ये High Court में। ये इस पिटीशन के सबसे पहले पॉइंट में दोस्तों कहा गया है कि ये जो एक है ये counter affidavit filed by the fifth respondent. First इसमें कहा गया है कि कौन ये फाइल कर रहा है, किसके अगेंस्ट ये जानकारी दी गई है। इसके बाद दोस्तों मैं आपको इस पिटीशन के कुछ महत्वपूर्ण चार पांच पॉइंट के बारे में बताऊंगा। सबसे पहला इसमें छः नंबर पॉइंट है जिसमें ये कहा गया है कि United Forum of Bank Union ने, जिसके अंदर सारी यूनियन फॉल करती हैं और BEFI भी इसी एक यू एफ बी यू का मेंबर है, बट BEFI ने एम ओ you sign नहीं किया। इसी तरह ये जो आई बी ए ने, अगर BEFI एक भी यूनियन साइन नहीं करती तो आई बी ए ने बाकी ट्रेड यूनियन के साथ ये एम ओ यू कैसे फाइनल कर लिया। इस पॉइंट में यही कहा गया है कि आई बी ए जब वॉकआउट कर गई थी उस समय जब एम ओ you sign होना था तो आई बी ए ने किस हैसियत से बाकी यूनियन U F B U से ये एम ओ you sign किया। इसके सेवन्थ पॉइंट में कहा गया है कि जैसे कि आई बी ए ने डिक्लेयर किया है अपने सर्कुलर में कि उसकी functioning and authority is not amendable to judicial review and not subject to the rule of law, तो the I B A sign ten bipartite settlement in previous fifteen year. इस सेवन्थ पॉइंट में ये कहा गया है कि हालांकि पिछले पचास सालों में दस Bipartite Settlement बैंक कर्मचारियों के आई बी ए और ट्रेड यूनियन के बीच में साइन हो चुके हैं, लेकिन आई बी ए कोई भी गवर्नमेंट एजेंसी नहीं है, कोई भी रजिस्टर्ड बॉडी नहीं है और इसके ऊपर किसी भी तरह का कोर्ट ऑफ लॉ के अंडर नहीं आती और and it is not a answerable to judicial proceedings. तो अलेवेंथ पॉइंट में ऊपर एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात कही गई है कि जैसे कि आपने जानकारी होगी कि पिछले कुछ समय में गवर्नमेंट के द्वारा ये नोटिफाई किया गया है कि जो नेशनल रिक्रूटमेंट एजेंसी है N R A N R A जो कि सारी सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब्स की सिलेक्शन में काम करती है, उसको ही बैंकों की रिक्रूटमेंट होल्ड करने का भी अधिकार दे दिया है। अगर एन आर ए बैंक और सेंट्रल गवर्नमेंट की वैकेंसियों की एक साथ रिक्रूट करने के लिए अधिकारित है तो फिर बैंक कर्मचारियों को सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा बनाया गया सेवन्थ सेंट्रल पे कमीशन का जो फॉर्मूला है उसी के अंडर क्यों नहीं लाया जाता। थर्टीन पॉइंट पे पेंशन के मुद्दे को उठाया गया है। इसमें लिखा है कि उन्नीस सौ छियासी के बाद बैंक कर्मचारियों की जो पेंशन है उसमें कोई भी अपडेशन नहीं हुआ।
और bank officer legitimately expected the updation of the pension in the M O U, but by the way of the selection discrimination and without any reasonable only the family pension is updated. तो इसमें ये कहा गया है कि उन्नीस सौ छियासी के बाद बैंक कर्मचारियों की पेंशन अपडेट नहीं हुई। इस एम ओ यू में सिर्फ family pension को ही नामात्र अपडेट किया गया है, जो सुपर एनुएशन पेंशन है उसको अपडेट नहीं किया गया। इसके बाद दोस्तों लास्ट में जो अठारहवां नंबर पॉइंट है उसमें ये बताया गया है कि यो एम ओ यू बाईस जुलाई दो हज़ार बीस को साइन हुआ था। ये एम ओ यू बिल्कुल ही इनवैलिड है। इसमें लास्ट में ये वर्ड लिखा गया है कि ऊपर वाली जो भी हमने स्टेटमेंट बताई गई हैं in the past settlement even after their implementation we were revised and so the M O U of the dated twenty-two July is not a sacrosanct. जो बाईस जुलाई का ये एम ओ यू है ये बिल्कुल ही इनवैलिड करार दिया गया है इस पिटीशन में। तो दोस्तों ये तो थी आज की हमारी इस वीडियो जिसके में हमने आपको ये पिटीशन का कॉपी दिखा के और उसके महत्वपूर्ण पॉइंट्स के बारे में आपको बताया। अगर आपको ये हमारी वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक शेयर ज़रूर कीजिए and kindly subscribe my channel ताकि आपके दूसरे बैंक कर्मचारियों तक भी ये इंफॉर्मेशन पहुंच सके। Thank you for watching this video.